भाईया, आज ज़रा घर पे आ जा ना, थोड़ा सा काम था जी ठीक है नमस्ते भाईया, कैसे हो? बस जी, ठीक हो घर पे सब कैसे हैं भाईया? ठीक है जी, बस कल वो बड़े वाला लुका, चक्कर खाके बेऊश हो गया था जी, बस दो दिन से कुछ खाया नहीं था तो कमजोरी आगी थी भाईया, खाना क्यों नहीं खा रहा वो? जी, घर में आटा खतम हो गया था और किराने वाले ने भी अब उदार देने से मना कर दिया है और बच्चों का स्कूल? जी, बच्चों के स्कूल की फीस तो नहीं दे पाए तो फिर स्कूल से नाम ही कटवाना पड़ा क्या हो भाईया, काम नहीं चल रहा क्या? नहीं जी, तीन महीने हो गया है कोई मजदूरी नहीं मिली पहले रोज के 300 रुपे मिल जाते थे धीहाड में और मेरी बीबी भी चार घर में काम करती थी तो हम 15-16 रुपे कमा लेते थे मुझे अब 3 महीने से कुछ काम ही नहीं मिला और मेरी बीबी भी बस एक जंगा काम करती है आप जो पैसे दे देते हो उसी से अपना घर चला रहे है भया, 4000 में आपना खर्चा कैसे चल रहा होगा? बस जी, खर्चा तो क्या चलना? 5000 तो किराया ही है और 3000 दवाइँ में चले जाते हैं चोटे लड़के की तीन महिने से किराया तो दिया नहीं लेकिन मकान मालिक अच्छा है तो वो अभी कुछ नहीं कह रहा पहले किराने वाला भी उधार दे देता था पर अब उसका उधार भी 6,000 हो गया है तो उसने भी देना बंद कर दिया तो फिर आप लोग खाने का कैसे कर रहे हो जी जो आप लोग सुबह को देते हैं वो हम दोपैर में खा लेते हैं और रात को चार रोटी और प्याज खा के सो जाते हैं इतनी गर्मी में बच्चों को तो नींद भी नहीं आती पंखा खराब हो रखा है पर अभी पैसे ही नहीं असो धरवाने के जैसे कोई मजदूरी मिलेगी फिर देखेंगे आप मजदूरी कैसे ढूनते हो फिर? जिन लेबर चोक पर जाके खड़े हो जाते हैं जिस किसी को भी काम हो वो ले जाता है पर अभी कुरोना की वज़े से सब जंगे काम बंद से ही है सही में भाया भगवान ने बहुत बड़ी मुसीबत भेज दिये जी जब उसने मुसीबत दिये तो वो लड़ने की ताकत भी देगा भाया आप लोग इतनी तकलीफ में थे आपने कभी फोन करके बताया क्यों नहीं? बस जी आप लोग वैसे ही हमारी इतनी मदद करते हो मैं आपको और परिशान नहीं करना चाहता था एक काम करो भाया आपे 20,000 रुपे रखो और एक पंखा भी वापस देने की जुरत नहीं है आप अपना हिसाब क्लियर करो और मैं आपको हर मीने राशन के पैसे भी भेश दोंगी आपका बहुत बहुत धन्यवाद लेकिन इसके बाद मुझे और पैसे नहीं चाहिएंगे कोरोना थमा है उमीद है कि अब कुछ काम मिलने लगेगा मेरे जैसे बहुत गरीब लोग है शायद उन्हें इन पैसों के जारा जरुरत होगी ये कहानी कालपनिक नहीं है बलकि हमारे घर में काम करने वाले लोगों की है इस मुश्किल समय में हम सब लोग इस बीमारी से परिशान है पर शायद कुछ लोगों का संघर्ष इस बीमारी से कहीं जादा पेट की भूख से है